हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप कोई भी शेयर में यदि आप ट्रेडिंग करते हैं, चाहे वो इंट्राडे हो या डिलीवरी, आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। ये वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाली है। इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। यदि आप स्टार्टिंग में आप कोई भी ऐप जैसे इस्तेमाल करते हैं, जैसे हमने Angel Broking ऐप इस्तेमाल की है, इसमें हम किस प्रकार से ट्रेडिंग करेंगे, आप किसी भी ऐप में इस प्रकार से ट्रेडिंग कर सकते हैं। लेकिन आपको सिंपली आपको क्या देखना होगा शेयर के अंदर, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। सबसे पहले बात करते हैं, जब भी आप ऊपर सर्च में जाके कोई भी जिस भी ऐप को आप यूज कर रहे हैं, सिंपली आपको करना क्या है, अपना जो शेयर है उसको सर्च कर लेना है ख़रीदने से पहले। उसके बाद आपको एनएससी या बीएसई चूज कर लेना है। जैसे हमने एनएससी चूज कर लिया। चूज करने के बाद देखिए आपके सामने मैं कुछ टॉपिक्स आपके सामने बताऊंगा कि जिससे आप अच्छा खासा शेयर इसमें खरीद पाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं, इसमें आपके सामने चार्ट होता है। चार्ट में क्या है, इस शेयर की पूरी डिटेल होती है चार पाँच साल तक की या दस साल तक की, जब से शेयर स्टार्ट हुआ है। इसको देख के ही आप कोई भी ट्रेडिंग करेंगे। उसके बाद बात करते हैं फंडामेंटल की। आपको फंडामेंटल मेंटल अवश्य देख लेना चाहिए, क्योंकि इसमें जो आपकी क्वालिटी होती है, वैल्यूएशन होती है, फाइनेंशियल ट्रेंड होता है, इसके बारे में हम आपको आगे वाली वीडियो में बताएंगे। लेकिन आपको इनमें से जो गुड हो और वेरी अट्रैक्टिव हो वही आपको चूज कर लेना है। उसके बाद बात करते हैं आपके सामने कंपनी नोट वर्किंग है या वर्किंग है, इसमें आपके सामने आ जाता है। देखिए उसके बाद आपको देखना क्या होगा, इसमें स्टॉक देखना होगा कितने परसेंट है। देखिए ग्यारह पॉइंट नाइन परसेंट रिटर्न है, काफ़ी अच्छा है। उसमें सेक्टर में इसका योगदान इतना है। आपको कोई भी स्टॉक खरीदते वक्त सेक्टर में उस स्टॉक का योगदान बड़ू अच्छी तरीके से देख लेना होगा। उसके बाद सबसे अहम इसमें जो क्या है, इसमें आपको मार्केट कैप अवश्य देख लेनी होती है। जिस भी शेयर की मार्केट कैप वैल्यू अधिक होगी उसे आप खरीद सकते हैं और अच्छा उसमें आप बेनिफिट हो सकता है आपको। उसके बाद आपके सामने रेट भी है और प्राइस बुक वैल्यू है। इसमें आप बहुत अच्छा फंडामेंटल में आप चेक कर सकते हैं। आपको सिंपली करना है मार्केट कैप को ही देख लेना है। इस प्रकार से आपको कोई भी शेयर आप इसमें खरीद सकते हैं। यदि आप ये जानकारी ध्यान रखेंगे तो आप अच्छा शेयर इसमें खरीद पाएंगे। इसमें आपको देखना है स्टॉक की जो रिटर्न है, सेक्टर है और सेंसेक्स में कितना योगदान है, इस हिसाब से आप शेयर खरीद सकते हैं। अब बात करते हैं कि इंट्राडे में आप किस प्रकार से खरीदेंगे। इंट्राडे में आपको वही शेयर खरीदना है जो कंपनी या फिर कोई इंडस्ट्री जो डेली वाइज काम करती हो, जो सीजनली काम नहीं करती हो, वो आपको चूज कर लेना है। और इंट्राडे में आप अच्छा खासा इसमें बेनिफिट ले सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं हम डिलीवरी में। डिलीवरी में आपको सिंपली देखिए, कोई भी शेयर यदि आप खरीदते हैं डिलीवरी के अंदर तो आपको क्या देखना होगा डिलीवरी के अंदर। डिलीवरी के अंदर कुछ ऐसे शेयर होते हैं जो सीजन के हिसाब से घट घटते हैं बढ़ते हैं, उस हिसाब से आपको शेयर खरीद लेने हैं, लेकिन आपको मार्केट कैप अवश्य ध्यान में रखना होगा। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारा चैनल देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।